mumbai में कल से सस्ता और सुहाना सफर का आनंद देने वाली पहली double decker electric AC bus Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus और एनसीपीए के बीच दौड़ेगी। इसके लिए यात्रियों को पहले पाँच किलोमीटर के लिए छह रुपए देने होंगे। बेस्ट के बेड़े में शामिल हुई यह देश की पहली डबल डेकर bus है। इस महीने के आखिरी तक और पाँच डबल डेकर बसें बेस्ट के बेड़े में शामिल होगी। यह जानकारी बेस्ट के महाप्रबंधक लोकेश चंद्र ने दी है। डबल डेकर बसें कभी mumbai की शान हुआ करती थी, लेकिन उनके पुराना होने के कारण बेस्ट ने विभिन्न चरणों में डबल डेकर बसों को अपने बेड़े से बाहर कर दिया। फिलहाल बेस्ट के बेड़े में अभी 45 डबल डेकर बसें मौजूद हैं, जिन्हें जल्द ही कबाड़ में भेज दिया जाएगा। मुंबईकरों को फिर से डबल डेकर बसों के सुहाना सफर आनंद दिलाने के लिए बेस्ट उपक्रम ने किराए पर 9000 इलेक्ट्रिक डबल डेकर बसें लेने का फैसला किया है। ये बसें लंदन की डबल डेकर बसों की तर्ज पर है। अशोक लेलैंड की सहायक कंपनी स्विच मोबिलिटी ने इन बसों का निर्माण किया है। बता दें कि बेस्ट की तरफ से पिछले साल भर से डबल डेकर एसी बसों को लाने की प्रक्रिया शुरू है। अगस्त 2022 में इलेक्ट्रिक एसी डबल डेकर बसें बेस्ट के बेड़े में शामिल हुई है। की तरफ से फिटनेस सर्टिफिकेट मिलने से देरी हुई, इसलिए कुलाबा bus डिपो में 11 फरवरी को पहली इलेक्ट्रिक डबल डेकर bus को बेस्ट उपक्रम के बेड़े में शामिल किया जाएगा। आरटीओ विभाग से मंजूरी लेने में एक सप्ताह का समय लगा, लेकिन अब ये डबल डेकर एसी bus मंगलवार से दक्षिण mumbai की सड़कों पर दौड़ेगी। Bureau report, metro Mumbai.